हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं फिर से हाजिर हूँ जीके के question लेके ल्यूसेंट से। अभी तक हमारे दोनों वीडियोस मिलाकर 400 question कंप्लीट हो गए हैं। तो आज हम 401 से स्टार्ट करेंगे, यानी 200 question और करेंगे और 600 question हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। I hope आपको ये question लर्न करने में ईजी लग रहे होंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन प्रेस कीजिए, जिससे आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मैं इधर मैं स्टार्ट कर रही हूँ और किसी को कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी वीडियो में, किसी भी स्टूडेंट को, तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं या मेरी मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बस मेरी वीडियो, एक वीडियो को 3 टाइम्स 4 टाइम्स अब बस देखिए, आप इससे रिलेटेड question ज़रूर अटेम्प्ट कर पाओगे एग्जाम्स में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। और कौन से कॉम्पिटिटिव, किसी भी गवर्नमेंट सर्विस के लिए जो आप एग्ज़ाम देते हो उसमें जनरल साइंस, general knowledge या का पार्ट बहुत आता है, ठीक है, और इसी में ही हम लोग रह जाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लेकिन मेरी वीडियो देखने के बाद आपको कोई, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने ट्राई किया है जितने भी SSC, CGL, CHSO, railway हो, पुलिस के जितने भी एग्जाम होते हैं, सारे question इसमें कवर अप करवा दूं। देखिए ल्यूसेंट बुक से ऐसा नहीं हो सकता पूरा का पूरा आ, आ, क्या कहते हैं पढ़ो और सब लर्न हो जाए, तो 100% आपको लर्न नहीं हो सकता। मैंने उसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से इंपॉर्टेंट question बना के आपको बता रही हूँ, जिससे किसी भी एग्जाम निकालने में आपको परेशानी ना हो। तो ज़रूर मेरी वीडियो को फॉलो कीजिए, ठीक है। अब 600 तक आज हम कंप्लीट करते हैं। Without wasting any time let's start. Question number 401, third video का फर्स्ट question है, Bandipur tiger reserve is situated in which state? Bandipur tiger reserve किस राज्य में स्थित है? यह है कर्नाटका में। How many population of world lives in plateau areas? पठारी क्षेत्रों में विश्व की कितनी जनसंख्या रहती है? 9%, यानी कि 9%। Thomas Cup is related with which sport? Thomas Cup का संबंध किस खेल से है? Badminton. Bull and bear world किस is related to world? सांड एंड बियर की दुनिया का संबंध किससे है? इसका संबंध होता है स्टॉक मार्केट, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं शेयर बाजार। अब इसका नाम बुल एंड बियर क्या है? जब स्टॉक मार्केट हमारा ऊंचाई पर जाता है, बढ़ता है, तो ये बोलते हैं बुल, और जब वो घटता है तो उसको बोलते हैं बियर। तो इस तरह से मिला के दोनों का नाम पड़ गया बुल एंड बियर, सांड और bear.
Canis lupus familiaris is the scientific name of who? अब किसी किसी का साइंटिफिक नेम भी आपसे पूछ लेता है। मैंने यहाँ साइंटिफिक नेम लिए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, या अभी तक दस साल में आ चुके हैं, मैंने वो वाले सब कवर करने का कोशिश किया है। कैनिस ल्यूपस फैमिलीज किसका वैज्ञानिक नेम है? डॉग, मतलब कुत्ते का। Where is Kynan stadium is situated? Kynan stadium कहाँ स्थित है? जमशेदपुर। जितने भी आपके स्टेडियम है आपको वो याद रखने हैं, और जितनी भी आपकी ट्रॉफीज है ना, Thomas cup, David cup, Afghan cup, ये याद रखने हैं। और जितने भी आपके इंटरनेशनल डे बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे world earth day, world water day, ठीक है, ये टाइप से जो एनवायरनमेंट से भी जुड़े हैं, एनवायरनमेंट डे, फॉरेस्ट डे। वैसे मेरी जितनी भी वीडियो अगर आप पूरा देखोगे थाउजेंड सीरीज, उसमें मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है सब कवर करवा रही हूँ और आगे कवर करवाऊंगी आने वाली वीडियोस में। तो आप वही कर जाओगे तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके लिए। तो किनान स्टेडियम कहाँ है? Jamshedpur. Where is the headquarter of WIPO? ठीक है, डब्ल्यू आई वीपो का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपसे हेडक्वार्टर भी पूछता है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजों के। Bull fight conducts in which country? सांडों की लड़ाई किस देश में होती है? Very simple, Spain. Where is Kailash temple situated? Kailash मंदिर कहाँ स्थित है? Ellora. In which year Shimla treaty was held between India and Pakistan? Bharat और पाकिस्तान के बीच शिमला संधि किस वर्ष हुई थी? 1972, 1972 में। There are how many jharokhas in Hawa Mahal? बहुत ही रेयर क्वेश्चन था लेकिन पूछ लिया था SSC CGL में। हवा महल में कितने झरोखे हैं? 953, 953। Where is Hawa Mahal situated? अच्छा, अब हवा महल से फिर एक और क्वेश्चन हो सकता है आ जाए, तो हवा महल कहाँ स्थित है? ये है जयपुर, राजस्थान में। In which battle British empire stabilised in India? Bharat में किस युद्ध में ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना हुई? बैटल ऑफ प्लासी। प्लासी की जो लड़ाई थी उसमें ब्रिटिश राज्य की स्थापना हुई थी, साम्राज्य की, ठीक है। Who wrote young India? बहुत फेमस बुक है यंग इंडिया, किसने लिखा? महात्मा गांधी ने। First Muslim prime minister of Muslim country, Muslim देश के पहले मुस्लिम प्रधानमंत्री कौन थे? ठीक है, तो ये थी बेनजीर भुट्टो और ये फीमेल प्राइम मिनिस्टर थी। Who has the power to impose martial law? Martial कानून लागू करने की शक्ति किसके पास है? प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति। Narmada river is the lifeline of which state? Narmada नदी किस राज्य की जीवन रेखा है? Madhya Pradesh.
When Indian National Airways stabilised अच्छा इंडियन नेशनल एयरवेज कब स्टेबलाइज्ड हुआ था? 1933 में। Who was the first commander in chief of Indian Army भारतीय सेना के प्रमुख में पहले कमांडर कौन थे? K M Cariappa. When Swaraj Party was stabilise Swaraj Party की स्थापना कब हुई थी? 1923 1923 में। There are how many schedules in Indian Constitution Bharat संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? ट्वेल्व यानी कि बारह। Which city is known as Boston of India Bharat के बोस्टन के रूप में किस शहर को जाना जाता है? Ahmedabad. Which city is known as city of roses किस शहर को गुलाबों का शहर कहा जाता है? चंडीगढ़। यहाँ पर इसलिए कहा जाता है इसे सिटी ऑफ रोजेस, यहाँ पर गार्डन बहुत है, ठीक है, रॉक गार्डन हो गया आपका, जितने भी गार्डन है यहाँ पर बहुत है, इसलिए इसे सिटी ऑफ रोजेस कहा जाता है, गुलाबों का शहर। Which is the first Oscar award winning Indian movie? पहली ऑस्कर पुरस्कार विजेता भारतीय फिल्म कौन सी है? Gandhi. Who gave black hole concept? Black hole की अवधारणा किसने दी थी? ये दी थी S Chandrasekhar. What is the currency of Norway? Norway की मुद्रा क्या है? क्रोन। जैसा कि मैंने आपको बोला था करेंसी आपको हर सिटी की पता होनी चाहिए, और खास तौर से जो भी भारत के पड़ोसी देश हैं, हमारी कंट्री के जो भी नेबरिंग कंट्री हैं, उन सब के बारे में, जैसे कि फर्स्ट प्रेसिडेंट हो गया, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हो गया और करेंसी हो गई, ये सब चीज़ें पता ज़रूर होनी चाहिए। Which is the twin planet of earth? पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कौन सा है? वीनस यानी कि शुक्र। Which planet is nearest to Pluto? कौन सा ग्रह प्लूटो के सबसे नजदीक है? Neptune. In which year BCCI was stabilise? BCCI की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1928 यानी कि 1928। Which is the only state या union territories which touches Afghanistan border? Afghanistan की सीमा को छूने वाला एकमात्र राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? यह है Jammu and Kashmir. Bridge of Adam is situated between which countries? आदाम का सेतु किन देशों के बीच स्थित है? यह है भारत एंड श्रीलंका, यानी India and Sri Lanka. Which is the first English translated movie in India? Bharat में पहली अंग्रेजी अनुवादित फिल्म कौन सी है? Noorjahan. Who is the inventor of W W W? W W W का आविष्कार कौन किसने किया? ये किया था टिम वेर्नर्स, टिम वेर्नर्स ली ने, ठीक है, टिम वेर्नर्स ली, टिम वर्नर्स ली ने किया था। अच्छा, डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब सबको पता है, वर्ल्ड वाइड वेब, कंप्यूटर से रिलेटेड टर्म्स है ये। Who is known as king of justice? न्याय के राजा के रूप में किसे जाना जाता है? Jahangir. Who has been titled Itmat? Itmat का शीर्षक किसे दिया गया? ये दिया था मिर्जा गयास बेग को।
Who wrote Prithviraj Raso? Prithviraj Raso किसने लिखा था? ये लिखी थी चंद्रवर ढाई ने। चंद्रवर ढाई जो थे वो पृथ्वीराज के चाइल्डहुड फ्रेंड थे, जो पृथ्वीराज चौहान के, ठीक है। तो पृथ्वीराज चौहान के, उन्होंने अपने पृथ्वीराज चौहान के ऊपर ये बुक लिखी गई है पृथ्वीराज रासो। तो उन्होंने पृथ्वीराज चौहान के ऊपर, अपने फ्रेंड के ऊपर ये बुक लिखी थी, जिनमें इनकी पूरी जीवनी जो है वो एक्सप्लेन किया हुआ है, उनकी लाइफ पूरी। Durand line divides which countries? Durand रेखा किन देशों को विभाजित करती है? ये करती है अफगानिस्तान और पाकिस्तान को। Where is Nataraj temple situated? Nataraj मंदिर कहाँ स्थित है? Chidambaram. What is the source of Gandak river? Gandak नदी का स्रोत क्या है? Nepal. Queen Lakshmibai fought her last battle with whom? Rani Lakshmibai ने अपनी आखिरी लड़ाई किसके साथ लड़ी थी? ये है जनरल हुरोजे, सामान्य हुरोजे। Who is the chairman of Rajya Sabha? Rajya Sabha के अध्यक्ष कौन है? Vice president. राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं? उपाध्यक्ष। Who had accepted the title of Kaisar Hind? Kaisar Hind की उपाधि किसने स्वीकार की थी? ये उपाधि दी गई थी महात्मा गांधी को। Who gave the title knighthood to Rabindranath Tagore? Rabindranath Tagore को नाइटहुड की उपाधि किसने दी थी? ये दी थी जॉर्ज बी ने। Who is the forty six chief justice of India? Bharat के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन है? Ranjan Gogoi. Muslim League was established in which city? Muslim League की स्थापना किस शहर में हुई थी? ढाका, बांग्लादेश। ठीक है। Fundamental rights were taken from which constitution? मौलिक अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? ये लिए गए थे American constitution. In which state of India there is maximum number of Anglo Indian live? Bharat के किस राज्य में एंग्लो इंडियन लाइफ की अधिकतम संख्या है? पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल में रहते हैं। एंग्लो इंडियन कौन होते हैं? आधे इंडियन और आधे ब्रिटिशर्स। जब हमारा देश आजाद था तो ब्रिटिश जो थे वो यहाँ से जा रहे थे, ब्रिटिशर्स जो थे, तो उसमें से कुछ लोग जो हैं ब्रिटिश के वो इधर ही रुक गए थे और इन्होंने इंडियन से शादी कर ली थी, ठीक है, और वो इधर ही सेटल हो गए थे। तो इसके बाद इनका नाम हो गया एंग्लो इंडियन, यानी कि आधे भारत, भारतीय और आधे Britishers. Which state is the highest producer of eggs? अंडे का सबसे अधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? Andhra Pradesh. Who is the inventor of diesel engine? Diesel engine का आविष्कारक कौन है? ये है रेडोल्फ डीजल। इन्हीं के नाम से डीजल पड़ा, इनका ही नाम था रेडोल्फ डीजल, तो इनके इन्वेंशन के बाद से इसका नाम डीजल पड़ गया। Who is the writer of Hamdard? Hamdard के लेखक कौन है? मोहम्मद अली जौहरी।
Dudhwa national park is famous famous for which animal? Dudhwa राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? ये टाइगर के लिए प्रसिद्ध है, बाघ जिसे हम हिंदी में बोलते हैं। In which year Taj Mahal construction has been completed? Taj Mahal का निर्माण किस वर्ष में पूरा किया गया? 1653 एडी, ठीक है, यानी कि सोलह सौ तिरपनवीं ईस्वी में। अच्छा, इसको बनाने में कितना टाइम लगा था पता है? ताजमहल बनाने में पूरे 22 साल लगे थे, 22 इयर्स, ठीक है। तो पूरा कब हुआ था? 1653 में। अगर आपसे पूछे स्टार्ट कब से हुआ था तो माइनस ट्वेंटी टू कर दो उसमें से, ठीक है, समझ आया? When is AIDS day celebrated? AIDS दिवस कब मनाया जाता है? First December. Who wrote Fatwa Alamgiri? Fatwa Alamgiri किसने लिखी थी? Aurangzeb. Which is the highest lake of the world? विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? टिटिकाका। और कितनी ऊंचाई पर है ये? 12,507, यानी 12,507 फीट। तो झील की जो ये ऊंचाई नापी जाती है, मापी जाती है, इसका मेजरमेंट कैसे होता है? समुद्र तल से, ठीक है, समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है ये। SAARC was stabilised in which year? SAARC की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1985, 1985। Santosh trophy is related to which sport? Santosh trophy का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल। ये Amir Khusro was the poet of which emperor's court? Amir Khusro किस सम्राट के दरबार के कवि थे? ये थे Alauddin Khilji. What is the pregnancy term of cow? गाय की गर्भावस्था, गर्भावस्था की अवधि क्या है? 284 डेज, यानी पूरा 284 उसे डेज लगते हैं इसके बाद, ठीक है, 284 डेज की पूरी प्रेगनेंसी टर्म होता है, इतना टाइम एक गाय को काउ बॉर्न होने के लिए लगता है। Bengal division is related to what? Bengal विभाजन किससे संबंधित है? Lord Curzon. In which year Mahatma Gandhi stabilise Sabarmati Ashram? Mahatma Gandhi ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की थी? 1916, 1916। Which emperor ordered firstly to stabilise British factory? किस सम्राट ने सबसे पहले ब्रिटिश कारखाना स्थापित करने का आदेश दिया? ये दिया था जहांगीर ने। Provision of article is taken from which country? अनुच्छेद का प्रावधान किस देश से लिया गया है? Japan. What is the fuel of future? भविष्य का ईंधन क्या है? हाइड्रोजन। ईंधन मतलब इससे जैसे डी-, डीजल हो गया, ईंधन पेट्रोल हो गया, तो फ्यूचर की प्लानिंग क्या है कि हाइड्रोजन से जितनी भी गाड़ियां वगैरह है उसको चलाया जाए, क्योंकि आपको पता है, अ, जो पेट्रोल और डीजल वगैरह इन सब जो फ्यूल है कम होते जा रहे हैं, अब नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं।
Who was the writer of Madhushala? Madhushala के लेखक कौन थे? सबको पता होगा, हरिवंश राय बच्चन। अमिताभ बच्चन के पिताजी थे ये Harivansh Rai Bachchan. Which country is known as land of thunderbolt? किस देश को थंडरबोल्ट की भूमि के रूप में जाना जाता है? Bhutan. Who is the first lady IAS officer? पहली महिला आईएएस अधिकारी कौन है? Anna George. Who is the writer of the struggle is my life? The struggle is my life का लेखक कौन है? Nelson Mandela. Who will serve the post of president in absence of president and vice president? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के पद पर कौन काम करेगा? भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी कि chief justice of India. Which state is the highest producer of coffee in India? Bharat में कॉफी का सबसे अधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक। हाईएस्ट प्रोड्यूसर भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है। मैं आने वाले वीडियो में भी आपको बताऊंगी, इस वीडियो में भी बहुत सारे मैंने हाईएस्ट प्रोड्यूसर लिए हैं इंडिया के। Who was the viceroy of India while Jallianwala Bagh tragedy? Jallianwala Bagh कांड के समय भारत का वाइसराय कौन था? ये थे Lord Chelmsford. From when Ashoka pillar was printed in coin and notes? Ashoka स्तंभ को सिक्के और नोटों में कब से छापा गया? 1949, उन्नीस सौ उनचास से। Who abolished slavery system? दास प्रथा को किसने समाप्त किया? ये समाप्त किया था अकबर ने। क्या होती थी स्लेवरी सिस्टम में? क्या होता था? जिस राजा के पास जितने ज्यादा स्लेव्स होंगे ना, गुलाम होंगे, वो उतना ही ज्यादा स्ट्रांग माना जाता था, ठीक है, उतना ही ज्यादा अच्छा और काबिल माना जाता था, तो उसको एंड किया था अकबर ने। Before Ashoka pillar printed on Indian currency, which image was printed on a currency note? भारतीय मुद्रा पर अशोक स्तंभ मुद्रित होने से पहले मुद्रा नोट पर कौन सी छवि मुद्रित की गई थी? King George. How many types of writs are there? Writ कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार, five types. What is the minimum age to become a member of Rajya Sabha? Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? थर्टी ईयर्स, तीस साल। Which high court has maximum number of benches? किस उच्च न्यायालय न्यायालय में बेंचों की अधिकतम संख्या है? यह है Guwahati high court. How many number of जजेस in Supreme Court? Supreme Court में जजों की संख्या कितनी है? थर्टी फोर, चौंतीस। World tourism day celebrated on which day? विश्व पर्यटन दिवस किस दिन मनाया जाता है? सत्ताईस सितंबर, ठीक है, ट्वेंटी सेवन सितंबर। फिर से देखिए डे का आ गया, अभी एड्स डे हो गया, इसमें टूरिज्म डे हो गया। लास्ट वीडियो में भी बहुत सारे डेज मैंने करवाए थे और आगे भी मैं करवाऊंगी। ये डेज बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। Which state has highest number of Christian population? किस राज्य में ईसाई आबादी सबसे ज्यादा है? नागालैंड। और पता है इसमें कितनी है? आपको जान के हैरानी होगी, 91% क्रिश्चियन नागालैंड में रहते हैं।
ठीक है, और आप लोग जनरली क्या है उस पर गोवा एक ऑप्शन दिया जाता है और ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि गोवा ही होगा आजकल, लेकिन ये नागालैंड है और 91% कम भी नहीं है कोई। Which article belongs to impeachment of president? कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है? आर्टिकल 61 यानी कि अनुच्छेद 61। In which year Mumbai high court was established? Mumbai उच्च न्यायालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1862। Which is the largest mosque in India? Bharat की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? यह ताजुल मस्जिद। Who was the first Indian to be elected as the member of British Parliament? British संसद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? थे Dadabhai Naoroji. Which state is the highest producer of mango? आम का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? फिर से हाईएस्ट प्रोड्यूसर आ गया state, Uttar Pradesh. Which city is the main industrial area of diamond cutting? Diamond cutting का प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र कौन सा है? Surat. Who is the first Indian which is awarded by Bharat Ratna? Bharat Ratna से सम्मानित पहला भारतीय कौन है? ये है डॉक्टर एस राधाकृष्णन यानी doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Which country has the third largest economy? तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था किस देश की है? जापान। A famous painting Bani Thani is about to whom? एक प्रसिद्ध पेंटिंग बनी ठनी किसके बारे में है? Radha. Which state is the highest producer of cardamom? इलायची का सर्वधा, सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? यह है केरला। केरला में घाटियां भी है, वैली भी होती हैं, जिसका नाम भी कार्डेमम वैली है। ठीक है, वहां पर इलायची, इसलिए यहाँ पर इलायची का सर्वाधिक उत्पादन होता है। Who had established Nalanda University? Nalanda विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? Kumar Gupta. When is World Population Day celebrated? विश्व की जनसंख्या कब मनाई जाती है? जनसंख्या दिवस विश्व का कब मनाया जाता है? 11 जुलाई। Which planet has two satellite? किस ग्रह के दो उपग्रह हैं? Mars. Who is the founder of H S R A? H S R A का मतलब होता है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन। तो इसकी संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे Chandrashekhar Azad. Which state is the highest producer of guava? अमरूद का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? Bihar. What is the salary of vice president? उपराष्ट्रपति का वेतन क्या है? 4 lakh. Who does share market controlling? Share बाजार का नियंत्रण कौन करता है? SEBI.
Who was the first governor general of Pakistan? Pakistan के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Mohammad Ali Jinnah. Andaman and Nicobar comes under which high court? Andaman और निकोबार किस उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है? ये आता है Kolkata high court. In which viceroy's time period Simon Commission came in India? Bharat में किस वाइसराय के समय में साइमन कमीशन आया था? ये आया था Lord Irwin. In which Mughal emperor's time period painting was in full glory? किस मुगल बादशाह के काल में चित्रकला का पूरा गौरव था? Jahangir. Marina Beach in which city? Marina beach किस शहर में है? Chennai. Aga Khan Cup is related to which cup? Aga Khan Cup किससे संबंधित है? Hockey. What was the real name of Birbal? Birbal का असली नाम क्या था? Mahesh Das. Which is the smallest ocean of the world? विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर। National Chemical Lab is situated in which city? राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला किस शहर में स्थित है? यह है पुणे में। अच्छा, अभी महासागर में आपको स्मॉलेस्ट पता है, आपको लार्जेस्ट तो पता है ना? लार्जेस्ट ओशियन कौन सा है वर्ल्ड का? Pacific Ocean. Pyramid is the national building of which city? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पिरामिड किस शहर का राष्ट्रीय स्मारक है? Egypt. Tocopherol is the chemical name of which vitamin? Tocopherol किस विटामिन का रासायनिक नेम है? Vitamin E. Which state is the highest producer of peanut? मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? Gujarat. Which city is situated in the bank of Gomti? Gomti के किनारे कौन सा शहर स्थित है? Lucknow. Battle of Sirhind was fought between whom? Sirhind का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? ये लड़ा गया था सिकंदर शाह सूरी और हुमायूं के बीच में। Which article tells about the separation of judiciary from executive? न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के बारे में कौन सा अनुच्छेद बताता है? आर्टिकल 50 यानी कि अनुच्छेद 50वां। Which state is the highest producer of onion? प्याज का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? Maharashtra. Cricketer Imran Khan is founder of which political party? Cricketer Imran Khan किस राजनीतिक दल के संस्थापक हैं? Tehreek Insaf. In 1857 revolt who was the leader from Allahabad? 1857 के विद्रोह में इलाहाबाद के नेता कौन थे? Liaquat Ali. Opera House is situated in which country? Opera House किस देश में स्थित है? बहुत सिंपल है, Australia. Who appoints the cabinet of chief minister? मुख्यमंत्री के कैबिनेट की नियुक्ति कौन करता है? ये करता है गवर्नर। गवर्नर को क्या बोलते हैं हिंदी में? राज्यपाल।
Daman and Diu comes under which high court? Daman and Diu किस उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है? ये आता है Mumbai high court. Governor takes oath by whom? राज्यपाल किसके द्वारा शपथ लेता है? Chief justice of high court, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। Smell of onion and garlic is because of, प्याज और लहसुन की गंध किसके कारण होती है? सल्फर यानी कि गंधक। Who said सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा, सबको पता है इसलिए मैंने गाकर बताया। किसने कहा था? ये कहा था मोहम्मद इकबाल। When और oral polio vaccine came into use, oral polio vaccine का प्रयोग कब हुआ? 1961। ये मतलब ओरल पोलियो वैक्सीन कौन सी होती है? जो खुराक, खुराक जो लेते हैं, दो बूंद जिंदगी की जिसे बोलते हैं। इससे पहले वैक्सीन को इंजेक्ट करके लगाया जाता था, इंजेक्शन के द्वारा। Guru Gobind Singh was born in which city? Guru Gobind Singh का जन्म किस शहर में हुआ था? Patna. What is the symbol of Mercury? Budh का प्रतीक क्या है? एच जी। बहुत सिंपल क्वेश्चन है साइंस में। Who is the writer of national anthem of Bangladesh? Bangladesh के राष्ट्रीय गान के लेखक कौन है? इसके भी लेखक हैं वही है जो हमारे रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है। और ये कैसे हमारो सोनार बांग्ला ऐसी करके कुछ है। Birla temple is situated in which city and dedicated to whom? Birla मंदिर किस शहर में स्थित है और किसे समर्पित है? यह न्यू दिल्ली। और ये किसे समर्पित है? लॉर्ड कृष्ण, भगवान कृष्ण को। अच्छा, वैसे तो बिरला टेम्पल हैदराबाद में भी है, मुंबई, हर जगह आपको मिलेगा, लेकिन मेन जो माना जाता है ना, जो जहाँ पर टूरिस्ट सबसे ज्यादा आता है और जो माना जाता है सबसे ज्यादा, वो न्यू दिल्ली का माना जाता है। इसलिए आपको ऑप्शन में अगर कोई भी मिलेगी, हैदराबाद भी मिल जाए, मुंबई, कोई भी मिल जाए, तो आपको न्यू दिल्ली वाला ही लगाना है। Who said जय हिंद? जय हिंद किसने कहा था? Subhash Chandra Bose. What is the length of cricket pitch? Cricket pitch की लंबाई क्या है? 66 feet. Kalidas has written in which language? Kalidas ने किस भाषा में लिखा है? Sanskrit. Tipu Sultan was the emperor of which state, which city? Tipu Sultan किस शहर का सम्राट था? Mysore. What is the ranking of Indian vegetable production? सब्जी उत्पादन में भारत का स्थान क्या है? Second. Reverse flick world is associated with which sport? Reverse flick संबंध, रिवर्स फ्लिक शब्द जो है उसका संबंध किस खेल से है? उसका है हॉकी से। Who is the author of Wings of Fire? बहुत फेमस है, पता भी होगा आप में ज्यादा से ज्यादा लोगों को। विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? Doctor APJ Abdul Kalam. Who is known as rocket man? Rocket man के नाम से किसे जाना जाता है? डॉक्टर के सिवान।
Bus service between India and Bangladesh was started in which year? Bharat और बांग्लादेश के बीच में बस सेवा किस वर्ष से शुरू की गई थी? ये की गई थी 19 जून 1999, यानी 19 जून 1999 से। Sir Syed Ahmad Khan is associated with which movement? Sir Syed Ahmad Khan किस आंदोलन से जुड़े हैं? Aligarh movement. Who is the writer of famous book Soze Watan? प्रसिद्ध पुस्तक शोजे वतन के लेखक कौन है? Munshi Premchand. Yours for life is the punch line of which company? Yours for life किस कंपनी की पंच लाइन है? गोदरेज। ठीक है, बहुत पुरानी कंपनी है, बहुत फेमस कंपनी है। Who conducts panchayati election? पंचायती चुनाव कौन करवाता है? ये करवाता है स्टेट इलेक्शन कमीशन, यानी राज्य चुनाव आयोग। Mahatma Gandhi took part in which round table summit? Mahatma Gandhi ने किस राउंड समिट में भाग लिया था? इन्होंने लिया था सेकंड राउंड टेबल समिट, दूसरा राउंड टेबल समिट में। Which country is known as bowl of sugar? किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? क्यूबा, क्योंकि यहाँ पर चीनी का उत्पादन सर्वाधिक है। तो आपसे ऐसे भी पूछ सकता है which country is the highest producer of sugar, ठीक है, तो क्या लिखोगे आप? Cuba. Which is the smallest river of the world? विश्व की सबसे छोटी नदी कौन सी है? ये है रो रिवर, रो नदी। DRDO is related to what? DRDO किससे संबंधित है? डिफेंस, रक्षा से। Where is space application centre situated? अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहाँ स्थित है? Ahmedabad. Which is the largest district of India? Bharat का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? Kutch. Which city is known as hitech city? कौन सा शहर हाईटेक सिटी के नाम से जाना जाता है? Hyderabad. Which is the country of snake? सांप का देश कौन सा है? Brazil. Which city is known as garden of India? Bharat के उद्यान के रूप में किस शहर को जाना जाता है? Chandigarh. Which city is known as Manchester of East? किस शहर को पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है? ये कहा जाता है ओसाफा, ओसाका को। अच्छा, मैनचेस्टर मतलब क्या होता है? जो सब, जहाँ पर सबसे ज्यादा इंडस्ट्रीज होती है, ठीक है, उस शहर को या उस देश को मैनचेस्टर कहा जाता है। तो पूर्व का मैनचेस्टर हुआ Osaka. Which is the smallest district of India? Bharat का सबसे छोटा जिला कौन सा है? माहे। और सबसे बड़ा अभी बताया था कच्छ। बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? किस फील्ड से संबंधित है? ठीक है, एग्रीकल्चर, कृषि के। There are how many bones on human head? मनुष्य के सिर में कितनी हड्डियां होती हैं? 8 bones. Sanskrit day celebrated on which day? Sanskrit दिवस किस देश दिन मनाया जाता है? 10 अगस्त, 10 अगस्त को।
Pravasi Bharatiya Divas is celebrated on which day? Pravasi Bharatiya Divas किस दिन मनाया जाता है? 9 जनवरी को। Dada Saheb Phalke award was introduced in which year? Dada Saheb Phalke पुरस्कार किस वर्ष शुरू किया गया था? 1969 से। Which city is known as capital of cotton cloth? सूती वस्त्रों की राजधानी के रूप में किस शहर को जाना जाता है? Mumbai. Who was the first education minister of India? Bharat के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? ये थे Maulana Abul Kalam Azad. What is the approximate length of Himalaya? Himalaya की अनुमान, अनुमानित लंबाई क्या है? अप्रोक्सीमेट करीब 2500 kilometre. Which organ produces insulin in the body? कौन सा अंग शरीर में इंसुलिन का उत्पादन करता है? पेनक्रियास। पेनक्रियास को हिंदी में क्या बोलते हैं? अग्नाशय। Who was the man of series of first T twenty cricket world cup? पहले टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप के मैन ऑफ द सीरीज कौन थे? Shahid Afridi. Who is the first cricketer who score double century? दोहरा शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर कौन थे? Sachin Tendulkar. What is the time duration limit of kabaddi match? Kabaddi match की समय अवधि सीमा क्या है? 40 मिनट, 40 मिनट्स होती है, यानी कि दो इसमें खेले जाते हैं, दो सीरीज 20-20 मिनट्स की खेले जाते हैं, इस तरह से दो मैच होते हैं उसमें। Cutting edge is the autobiography of whom? अत्याधुनिक किसकी आत्मकथा है? Javed Miandad. Wimbledon trophy is related to which sport? Wimbledon trophy किस खेल से संबंधित है? Lawn tennis. Which is the largest store indoor stadium of India? Bharat का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कौन सा है? Indira Gandhi stadium. Copa America cup is related to which sport? Copa America cup किस खेल से संबंधित है? Football. What is the currency of Slovakia? Slovakia की मुद्रा क्या है? यूरो। करेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जरूर ध्यान रखिएगा। Which article says about the transfer of high court जजेस? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के स्थानांतरण के बारे में कौन सा अनुच्छेद कहता है? बताता है आर्टिकल 222 यानी अनुच्छेद 222। Who is the first chairperson of UPSC? UPSC का पहला अध्यक्ष कौन था? Sir Ross Walker. What is the official government documents of India called? Bharat के सरकारी दस्तावेजों को क्या कहा जाता है? व्हाइट पेपर यानी सफेद कागज। Which is the largest country of South America? दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? Brazil.
In which year Delhi High Court established? Delhi उच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1966, 1966। What is the previous name of Lucknow? Lucknow का पिछला नाम, यानी इससे पहले लखनऊ का नाम क्या था? Lakhnauti. In which year Mahmud Ghaznavi attacked over Somnath temple? Mahmud Ghaznavi ने किस वर्ष सोमनाथ टेम्पल पर हमला किया था? 1025 एडी, यानी एक हजार पच्चीसवीं ईस्वी को। Anupriya was the daughter of whom? Anupriya किसकी बेटी थी? Vardhaman Mahavir. Which emperor abolish Tuladhan system? किस सम्राट ने तुलाधन प्रणाली, प्रणाली को समाप्त किया? Aurangzeb. Who attended all three round table summit? तीनों गोलमेज सम्मेलनों में किसने भाग लिया? ये थे B R Ambedkar. India won the first Olympics hockey gold in which year? Bharat ने किस वर्ष में पहला ओलंपिक हॉकी स्वर्ण जीता? 1948, 1948। Where is Jinnah House situated? Jinnah House कहाँ स्थित है? मुंबई में। Who was the first Hindi based intellectual in Mughal period? Mughal काल में प्रथम हिंदी आधारित बुद्धिजीवी कौन थे? बीरबल, बहुत कॉमन। और एक किसके दरबार के? अकबर के। ठीक है, इनका असली नाम तो महेश दास था, इनको जो नाम दिया था इस बीरबल, क्योंकि इनका बुद्धि को देखते हुए इन्हें नाम दिया था। Where is the first agriculture science centre is established? पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? Pondicherry. What is the pH value of pure water? शुद्ध पानी का पीएच मान क्या है? 7। The Indian Struggler is written by whom? Famous book the Indian Struggler किसके द्वारा लिखा गया है? Subhash Chandra Bose. Who is the first Indian hanged by British? अंग्रेजों द्वारा फांसी पर लटकाया गया पहला भारतीय कौन था? Maharaja Nand Kumar. Ryder Cup is associated to which sport? Ryder Cup किस खेल से संबंधित है? यह है golf. Which protocol is used in data transfer? Data transfer में किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? FTP, file transfer protocol, FTP यानी हिंदी में फाइल स्थानांतरण प्रोटोकॉल। Who launch Din-e Ilahi? Din-e Ilahi किसने लॉन्च किया? Akbar. What was the language of Arya? Arya की भाषा क्या थी? Sanskrit. Who is also known as Ashoka second? Ashoka द्वितीय के नाम से कौन जाना जाता है? Kanishka. High Court of Chhattisgarh is situated in which city? Chhattisgarh का उच्च न्यायालय किस शहर में स्थित है? Bilaspur. When is anti terrorist day celebrated? आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 21 मई। Who is the writer of Anand Math? Anand Math के लेखक कौन है? Bankim Chandra Chatterjee. Deodhar Trophy is related to which sport? Deodhar Trophy का संबंध किस खेल से है? Cricket. Where is rail coach factory situated? Rail coach factory कहाँ स्थित है? Kapurthala.
National Gallery of Modern Art is situated in which city? आधुनिक कला की राष्ट्रीय गैलरी किस शहर में स्थित है? New Delhi. Who invented X-ray? X-ray का आविष्कार किसने किया? ये किया था Conrad Roentgen. Who is also known as Alexander two? Sikandar द्वितीय के रूप में किसे जाना जाता है? अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, अलेक्जेंडर द्वितीय। Who was the founder of Azad Hind Fauj? Azad Hind Fauj के संस्थापक कौन थे? Rash Behari Bose. Zojila Pass is in which state? Zojila Pass किस राज्य में है? Ladakh. Who invented telegram? Telegram का आविष्कार किसने किया? Samuel Morse. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके 600 question कंप्लीट होते हैं। इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में आपके 800 question कंप्लीट हो जाएंगे और फिर 1000 तक question कंप्लीट हो जाएंगे। मेरी किसी भी वीडियो में कोई डाउट है तो मुझसे ज़रूर पूछिए कमेंट करके या मेल आईडी करके। और हाँ, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, ठीक है, अगर आपको पढ़ना अच्छा लगता है। और मेरी वीडियो को ऑनेस्टली आप 3-4 टाइम्स या 2 से 3 टाइम्स देखेंगे ना, तो अगर इनमें से कोई भी question आता है आप बिल्कुल भी उसको नहीं छोड़ेंगे, बिल्कुल देखते ही आपको समझ आ जाएगा, क्योंकि वहाँ पर तो ऑप्शन भी दिए जाएंगे, बिल्कुल आपके दिमाग में क्लिक कर जाएगा मैम ने ये question बताया था। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो का में मिलते हैं फिर से। Take care student, bye bye.